18 साल के सार्थक गावंडे नामक एक युवक की हत्या का मामला यवतमाल जिले के दिग्रस तहसील के विठोली गांव में सामने आया है। रविवार को घटित हत्या की वारदात के बाद दिग्रस पुलिस और अपराध शाखा सख्ती से हमलावर आरोपी की तलाश में जुट गई है। पेश है दिग्रस से संवाददाता जुबेर खान की यह रिपोर्ट।
रविवार की सुबह का सूरज विठोली गांव पर मानो दर्दनाक वारदात का मनहूस साया छोड़ गया। यहां सुबह सवेरे किसान दिलीप गावंडे के 18 वर्षीय इकलौते बेटे सार्थक गावंडे, जो बारहवीं कक्षा का छात्र था, उसकी हत्या की सनसनीखेज वारदात से हड़कंप मच गया। खेत में मक्के की फसल काटने गया सार्थक अज्ञात हमलावर के हमले का शिकार हो गया। सुबह करीब साढ़े दस बजे धारदार शस्त्र से सार्थक की हत्या की खबर गांव में जंगल में लगी आग की तरह फैल गई और देखते ही देखते घटनास्थल पर गांव वालों का हुजूम उमड़ आया। इस घटना की सूचना मिलते ही दिग्रस पुलिस और स्थानीय अपराध शाखा के अधिकारी और पुलिस कर्मचारी घटनास्थल पर पहुंचे। तत्काल रूप से डॉग स्क्वाड टीम भी यहां आ धमकी और जांच शुरू हुई। जांच के दौरान पंचनामा सहित फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट जैसी तमाम तरह की प्रक्रिया के बाद दिग्रस पुलिस ने मृतक सार्थक के शव को दिग्रस ग्रामीण अस्पताल में पोस्टमार्टम के लिए रवाना किया और देर रात तक दिलीप गावंडे के खेत से सटे अन्य खेत मालिकों और घटना के समय अपने खेतों में काम कर रहे लोगों से जरूरी पूछताछ भी की गई, लेकिन घटना की वजह और हमलावर का पता यह खबर लिखे जाने तक नहीं लगा था। वहीं इधर सोमवार को भी उपविभागीय पुलिस अधिकारी आदित्य मिरखेलकर, पुलिस निरीक्षक धर्मराज सोनू ने सहायक पुलिस निरीक्षक विजय रत्न पारखी, पुलिसकर्मी राजेश लाक्कर साबले और अपराध शाखा के पुलिस निरीक्षक गणेश वनारे, पुलिस निरीक्षक Pradeep Pardeshi, police head constable Bablu Chauhan, Kishore Zendekar, Mithun Jadhav, Amit Zendekar, Nitin Wastar अधिकारी और अन्य पुलिसकर्मी विठोली गांव में जांच के अगले पड़ाव में व्यस्त थे। सूत्रों ने बताया कि पुलिस ने हत्या की वारदात को अंजाम देने वाले आरोपी को लगभग चिन्हित कर लिया है और अब हत्या से जुड़े पुख्ता सबूतों को खंगाल कर आरोप तय करने की जांच प्रक्रिया अंतिम पड़ाव में है। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।